नेच्ट कुशन समझते हैं कुशन नमर्ट 10 कुशन नमर्ट 10 में क्या दे रखा है ABC आरदा वर्टीसियों के ट्रैंगल मैं एक ट्रैंगल ABC दे रखा है उसके वर्टीसियों हमारे पास दे रखा है और D क्या है सेंट्रोइड है और ट्रैंगल ABC का P is point of intersection of line P क्या इन दोनों माइनस 1 equals to 0 और साथ में दे रखा है 3x minus y plus 1 equals to 0 तो हमारे पास में क्या आगए P इन दोनों का point of intersection आगए D क्या है centroid है तो ठीक है centroid तो मैं direct लिख सकता हूँ D centroid तो क्या जाएगा तीनों के x coordinate का sum तो 3 plus 1 4 plus 2 6 6 upon 3 करेंगे तो कितना जाएगा 2 आ जाएगा ठीक है तो यह तो 2 हो गया now by coordinate को add करते तो minus 3 plus minus 1 plus 3 plus 2 हो गया plus 4 plus 6 upon 3 किया तो कितना जाएगा यह नहीं 2 आ जाएगा तो point P जब हम find out करेंगे जब दौनों लाइन को solve करोगे तो point P के जो coordinate आ जाएगे तो मैं directly लिखता हूँ कितना आएगा minus का 1 upon 5,2 upon 5 आ जाएगा एक काम करते हैं इस लाइन काम पहले slope निकाल देते हैं slope हमारे पास में कितना जाएगा by 2-5 तो 2-2 upon 5 हमने कुछ इस तरह से लिखा upon में कितना जाएगा 2- of minus 1 upon 5 कराएगे तो this is plus 1 upon 5 आ जाएगा तो यहां से तो मैं लिख सकता हूँ 10 minus 2 8 by 5 तो यहां पर आ गया upon में कितना जाएगा है 10 plus 1 तो कितना जाएगा 11 upon 5 आ जाएगा ठीक तो 5 तो cancel होगे 8 upon 11 हमारे पास slope of this line आ गया now मुझे equation of line लिखना है तो equation of line क्या हो जाएगा equation of dp मुझे लिखना है तो dp कितना हो जाएगा y minus y1 2 यहां से आ जाएगा m slope आ जाएगा 8 upon 11 into कितना जाएगा x minus 2 यहां पर आ जाएगा इसको मैं इदर multiply करता हूँ तो 11 y minus 22 यहां पर आ गया this is a question कितना जाएगा 8x minus 16 आ गया equation of line dp कितना आगे 8x minus 11 y plus 6 equals to 0 आ गया अब हमसे पुछा हुआ कि कौन सा point जो है जो है जब फॉलविंग पॉइंट lies on the line कौन सा point line पर लाई कर रहा है तो ठीक हम first वाले point को check करते हैं ठीक है तो first वाले point को check करोगे तो क्या करोगे अपने minus 9, minus 7 यहां put करते हैं तो minus 9 जब यहां put कराएंगे तो यह बनेगा अपना minus 72 minus 7 को जब put कराएंगे तो minus 7 कितना बनेगा plus का minus 7 प्लस हो जाएगा this is 77 आ जाएगा plus का कितना आ गया 6 आ गया मैं इस यह कभी समझे रो नहीं आ सकता है तो first point तो satisfy नहीं कर रहा ना second point को put करते हैं second point किया लिखा हुआ? minus 9, minus 6 minus 9 को हमने यहां put किया तो minus 9 को जब put करेंगे तो put करने पर यहां कितना हो जाएगा minus 72 यहां पर आ जाएगा ठीक है, और माइनस 6 हमने जब पूट करेंगे, तो माइनस 6, माइनस अनस हो जाएगा, प्लस का 6 हो जाएगा, तो यह बनेगा अपना 66 आ गया, प्लस का 6 आ जाएगा, धिक कुर्ष्ट जे ज़्यां से देखो यह क्या लिखा हुआ है, 72 इसे एक कैंसल हो गया, तो मतला कितना option अपना करेक्ट जाएगा अप्शन सेकने इस करेक्ट अप्शन के लिए फिर नाव